भारत से टक्कर लेना Malaysia को पड़ा भारी। Malaysia की जीडीपी हुई बर्बाद। दबाव में आकर महातिर मोहम्मद ने दिया इस्तीफा। पीएम मोदी का दबाव आया काम। महातिर ने राजा को इस्तीफा भेजा। भारत ने कश्मीर से 370 क्या हटाया, Pakistan बिलबिला उठा और इसको लेकर पूरी दुनिया के शरण में गया। लेकिन कोई भी देश Pakistan के झांसे में नहीं आया। लेकिन पिछले संयुक्त राष्ट्र संघ के अधिवेशन में Pakistan के समर्थन में Malaysia के प्रधानमंत्री महातिर मोहम्मद ने समर्थन किया। उसके बाद से Malaysia कई बार कई फोरम्स पर कश्मीर को लेकर अनर्गल बयान देता रहा है, लेकिन इसको लेकर भारत ने Malaysia को सख्त संदेश दिया है। इसी का नतीजा था कि Malaysia का पाम ऑयल Malaysia के बंदरगाह पर सड़ने लगा और Malaysia के भारत में राजदूत मलेशियाई विदेश मंत्री ने कई कार्यक्रम किए जिसमें भारतीय व्यापारियों को मनाया जा सके, लेकिन भारतीय व्यापारी टस से मस नहीं हुए और इसका नतीजा ये हुआ कि Malaysia की जीडीपी में जो योगदान भारत का है वो घट गया। इससे Malaysia की हालत खराब हो गई। फिर भी Malaysia के प्रधानमंत्री महातिर मोहम्मद होश में नहीं आए। विदेशी मामलों के जानकार और भारत Malaysia के रिश्तों को नजदीक से देखने वाले लोगों का कहना था कि महातिर की बुद्धि भ्रष्ट हो गई है और वो भारत से टकराकर आग से खेल रहे हैं। फिर भी Malaysia के पीएम नहीं माने और भारत को कश्मीर पर घेरते रहे। इसका असर भारत पर तो नहीं हुआ, लेकिन खुद इसका साइड इफेक्ट हो गया। Malaysia के प्रधानमंत्री महातिर मोहम्मद ने इस्तीफा दे दिया है और अपना इस्तीफा Malaysia के राजा को सौंप दिया है। इस बात की जानकारी प्रधानमंत्री कार्यालय ने खुद दी है। विश्व के सबसे उम्रदराज नेता 94 साल के महातिर ने अपने राजनीतिक प्रतिद्वंदी Anwar Ibrahim को पदभार संभालने से रोकने की कोशिशों के बाद ये फैसला लिया। इस चौंकाने वाले कदम से पहले 24 घंटे तक राजनीतिक उठापटक के बीच अनवर के खुद विपक्षी नेता के साथ मिलकर नई सरकार बनाने का प्रयास कर रहे थे और इस गठबंधन को 2018 में चुनाव में ऐतिहासिक जीत मिली थी। लेकिन खबर थी कि गठबंधन महातिर के संभावित उत्तराधिकारी अनवर को बाहर का रास्ता दिखाने की योजना बना रहा था। उनकी पार्टी के ज्यादातर सांसद किसी भी वक्त प्रधानमंत्री बनने की राह में रोड़े अटका सकते थे। अनवर और महातिर के बीच पिछले काफी दिनों से संबंध अच्छे नहीं थे। महातिर ने पूर्व दुश्मन को सत्ता सौंपने की बात कई बार दोहराई। हालांकि ये सब प्रयास सफल नहीं हो सके। यहाँ पर आपको एक दिलचस्प बात बताते चलें कि अब आगे क्या होगा, इस बारे में फिलहाल कुछ भी स्पष्ट नजर नहीं आ रहा है। भावी प्रधानमंत्री अनवर मलेशियाई राजा से मुलाकात करने वाले हैं। देखना होगा कि अनवर और राजा की मुलाकात का रिजल्ट क्या आता है।
विदेशी मामलों के जानकारों की माने तो अनवर राजा को इस बात पर सहमत करने की उम्मीद कर रहे होंगे कि उनके पास सरकार बनाने के लिए पर्याप्त सांसदों का समर्थन है। हालांकि महातिर की पार्टी बरसातू ने भी घोषणा की कि वे पैक्ट ऑफ होप गठबंधन से अलग हो रहे हैं। इससे लग रहा है कि वे खुद सरकार बनाने का प्रयास कर रहे हैं। देखते हैं कि मलेशियाई राजनीति में क्या होता है। लेकिन एक बात जरूर कही जा सकती है कि महातिर ने भारत से पंगा लेकर खुद ही अपनी बर्बादी की कब्र खोद ली। उसका नतीजा ये हुआ कि प्रधानमंत्री पद से उन्हें इस्तीफा देना पड़ा।